हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल critical Study में। आज है 15 दिसंबर 2023 और 15 दिसंबर 2023 से Current Affairs के जितने भी important question बनेंगे वो उनसे realated फैक्ट के बारे में आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन क्या है? पहला क्वेश्चन है, हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय पर्वत दिवस, हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय पर्वत दिवस कब मनाया गया है? तो अंतर्राष्ट्रीय पर्वत दिवस बी ऑप्शन राइट होगा, 11 दिसंबर को अंतर्राष्ट्रीय पर्वत दिवस मनाया गया है। अब बात है इंपॉर्टेंट डे की, तो दिसंबर में जितने इंपॉर्टेंट डे मनाए गए हैं लाइन से देख लेते हैं। 1 दिसंबर को विश्व एड्स दिवस और B S, B S F स्थापना दिवस मनाया गया है। 2 दिसंबर को विश्व कंप्यूटर साक्षरता दिवस, राष्ट्रीय प्रदूषण नियंत्रण दिवस, अंतर्राष्ट्रीय गुलामी उन्मूलन दिवस, तीन इंपॉर्टेंट डे मनाए गए हैं 2 दिसंबर को। 3 दिसंबर को विश्व विकलांग दिवस मनाया गया है। 4 दिसंबर को भारतीय नौसेना दिवस, 5 दिसंबर को विश्व मृदा दिवस और राष्ट्रीय स्वयंसेवी दिवस, दो इंपॉर्टेंट डे 5 दिसंबर को मनाए गए हैं। 6 दिसंबर को महापरिनिर्वाण दिवस मनाया गया है। 7 दिसंबर को सशस्त्र सेना झंडा दिवस, अंतर्राष्ट्रीय नागरिक उड्डयन दिवस, दो इंपॉर्टेंट डे मनाए गए हैं। 8 दिसंबर को बोधि दिवस मनाया गया है। 9 दिसंबर को अंतर्राष्ट्रीय भ्रष्टाचार विरोधी दिवस मनाया गया है और 10 दिसंबर को मानव अधिकार दिवस मनाया गया है और 11 दिसंबर को अंतर्राष्ट्रीय पर्वत दिवस मनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे कि हाल ही में किस देश ने दुनिया का पहला चौथी पीढ़ी का परमाणु रिएक्टर शुरू किया है? तो इस क्वेश्चन का right answer option C right होगा, चीन देश ने। चीन देश ने दुनिया का पहला चौथी पीढ़ी का परमाणु रिएक्टर शुरू किया है, चाइना देश ने। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे। तीसरा क्वेश्चन है, हाल ही में रक्षा रमैया हाल ही में रक्षा रमैया को अध्यक्ष चुना गया है, वह किस राज्य के टेबल टेनिस एसोसिएशन के हैं? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन बी राइट होगा, कर्नाटक राज्य के, ठीक है ना, कर्नाटक राज्य के। अब, अब बात, चीन ने दुनिया के सबसे तेज इंटरनेट को भी लॉन्च किया है। चीन देश ने दुनिया के सबसे तेज इंटरनेट को लॉन्च किया है। फिलीपींस ने चीन के बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव से बाहर निकलने की घोषणा की है। चीन के झाओ जिंग को अफगानिस्तान में अपना नया राजदूत नियुक्त किया है। भारत ने चीन में सौर ऊर्जा आपात में 76% तक की कटौती की है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे। चौथा क्वेश्चन है, हाल ही में विकसित भारत दो हज़ार वॉइस ऑफ यूथ पहल की शुरुआत किसने की है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन सी राइट होगा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने विकसित भारत दो हज़ार सैंतालीस वॉइस ऑफ यूथ पहल की शुरुआत की है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे। पांचवा क्वेश्चन है, हाल ही में कौन चार दिवसीय सत्ताईसवें V A W A I P A विश्व निवेश सम्मेलन की मेजबानी करेगा? तो इस क्वेश्चन की राइट आंसर क्या होगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा भारत। बी ऑप्शन राइट होगा, भारत इसकी मेजबानी करेगा। अब इम्पोर्टेंट फैक्ट जान लेते हैं। मलेशिया में भारतीय नागरिकों को वीज़ा मुफ्त प्रदेश प्रवेश की अनुमति दी है। भारत सोशल मीडिया के लिए सख्त आयु सत्यापन योजना बना रहा है। भारत ने 2023-24 के रिकॉर्ड में इकतालीस हज़ार दस पेटेंट कराए हैं। भारत को लगातार तीसरी बार ए आई बी डी का अध्यक्ष चुना गया है। भारत आईसीसी आईसीसी के तीनों फॉर्मेट में नंबर वन बना है। भारत लगातार छठे महीने उभरते बाजारों में बाजारों में शीर्ष पर रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। छठवां क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश के बल्लेबाजों ने जो जो सोलोमन का निधन हुआ है? वह किस देश के पूर्व बल्लेबाज हैं? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, ये वेस्ट इंडीज के पूर्व बल्लेबाज जो सोलोमन हैं। दक्षिण नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? सातवां क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य की लाकाडोंग, किस राज्य की लाकाडोंग हल्दी को जीआई टैग दिया गया है? तो ये किस राज्य की है? मेघालय राज्य। सी ऑप्शन राइट होगा, मेघालय राज्य की लाकाडोंग हल्दी को जीआई टैग दिया गया है। अब बात है मेघालय की, तो मेघालय से इम्पोर्टेंट ही, मेघालय से इम्पोर्टेंट क्वेश्चन देख लेते हैं। मेघालय के मुख्यमंत्री ने उम विहार में अनानास प्रसंस्करण इकाई का उद्घाटन किया है। मेघालय सरकार ने मुख्यमंत्री सौर मिशन शुरू किया है। 109 साल के प्रतिबंध के बाद मेघालय में कोयला खनन कानूनी रूप से फिर से शुरू हुआ है। पूर्वोत्तर का सबसे बड़ा उद्देश्य इंडोर स्टेडियम शिलांग में बन, बनाया जा रहा है। प्रति कृषि परिवार औसत मासिक आय में मेघालय शीर्ष पर रहा है। ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में रीजनल एथलीट्स प्रतियोगिता के 100 मीटर स्पर्धा में किसे स्वर्ण पदक हासिल किया है? तो इस क्वेश्चन का right answer option B right होगा, अब्बास जैदी। ये है अब्बास जैदी जिन्होंने रीजनल एथलेटिक्स प्रतियोगिता में 100 मीटर स्पर्धा में स्वर्ण पदक हासिल किया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? हाल ही में अमेरिकी सरकार द्वारा किसे 2023 का अंतर्राष्ट्रीय भ्रष्टाचार विरोधी चैंपियनशिप नामित किया गया है? तो किसे नामित किया गया है? ऑप्शन सी राइट होगा, Nikhil Dey, C option right होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? हाल ही में जारी स्टार्टअप फंडिंग वैश्विक रैंकिंग में कौन शीर्ष पर रहा है? तो कौन शीर्ष पर रहा है? बी ऑप्शन राइट होगा, अमेरिका। बी ऑप्शन राइट होगा, अमेरिका देश शीर्ष पर रहा है जारी स्टार्टअप फंडिंग वैश्विक वैश्विक रैंकिंग में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। हाल ही में दुनिया की तीसरी सबसे मूल्यवान तंबाकू कंपनी कौन सी बनी है? तो कौन सी बनी है? ITC limited, C option right होगा। आईटीसी लिमिटेड जो है दुनिया की तीसरी सबसे मूल्यवान तंबाकू कंपनी बनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? हाल ही में World Association of Investment Promotion Agency विश्व निवेश सम्मेलन कहाँ आयोजित हुआ है? तो कहाँ आयोजित हुआ है? नई दिल्ली में। सी ऑप्शन राइट होगा, ठीक है ना। तो हाल ही में World Association of Investment Promotion Agency का विश्व निवेश सम्मेलन नई दिल्ली में आयोजित हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। हाल ही में भारत के सबसे अधिक वेतन पाने वाले सीईओ कौन बने हैं? तो बी ऑप्शन राइट होगा, Thierry Delaporte, B option right होगा। ये विप्रो के विप्रो के सीईओ हैं जो सबसे अधिक वेतन पाने वाले सीईओ बने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? हाल ही में भारत ने किस देश के साथ राजनयिक संबंधों को 50 साल पूरे किए हैं? तो बी ऑप्शन राइट होगा, दक्षिण कोरिया, साउथ कोरिया, ठीक है ना, साउथ कोरिया, ये है साउथ कोरिया। अब बात है साउथ कोरिया की, यानी दक्षिण कोरिया। तो दक्षिण कोरिया दुनिया के सबसे बड़े चिप सेंटर का निर्माण करेगा, ठीक है ना। स्पेस एक्स ने दक्षिण कोरिया के सैन्य उपग्रह एन एस एस टू को सफलतापूर्वक लॉन्च किया है। अपना पहला स्वदेशी अंतरिक्ष रॉकेट नरी लॉन्च किया है साउथ कोरिया ने। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। हाल ही में डॉक्टर मोहन यादव को किस राज्य के नए मुख्यमंत्री घोषित हुए हैं? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन सी राइट होगा। मध्य प्रदेश के मध्य प्रदेश के नए मुख्यमंत्री के रूप में डॉक्टर मोहन यादव को नियुक्त किया गया है, ठीक है ना। अब बात है मध्य प्रदेश की, तो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन देख लेते हैं। भारत की सबसे बड़ी पंप भंडारण परियोजना की आधारशिला नीमच मध्य प्रदेश में रखी गई है। नेशनल स्मार्ट सिटी कॉन्क्लेव में इंदौर का सर्वश्रेष्ठ स्मार्ट सिटी का स्थान मिला है। भारत को मध्य प्रदेश के चौवनवा भारत को मध्य प्रदेश के चौवनवा tiger reserve Veerangana Durgavati tiger reserve मिला है।
मध्य प्रदेश की कैबिनेट में मॉय लीचिंग पीड़ित मुआवजा योजना को मंत्री दी है, ठीक है ना। आशा करता हूँ कि आज की यह वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें और अपने उन दोस्तों को शेयर करें जो कंपटीशन एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, उनको इस वीडियो से काफ़ी मदद मिलेगी। हमारे Instagram page critical study three one को भी आप फॉलो कर सकते हैं। धन्यवाद।